लोभ क्या होता? और संसार मिले, और संसार मिले। ये लोभ ऐसी चीज़ है कि कहीं शांत होता ही नहीं है। आप लोगों को बताया था ना, यत पृथिव्याम व्रीहियवम हिरण्यम पशव स्त्रिय नालमेकस्य पर्याप्तम तस्मात् तृष्णाम परित्यजेत। लोभ का पेट कहीं नहीं भरता। एक व्यापारी ने एक राजा से वरदान लिया। उसने राजा का काम किया। तो राजा ने वो व्यापारी को वरदान दिया, क्या चाहिए? व्यापारी ने कहा, जितनी ज़मीन मैं सूर्योदय से सूर्यास्त तक नाप सकूँ, वो मेरी हो जाए। राजा ने कहा, ठीक है, दिया। अब वो आदमी अगले दिन लोभ के साथ घोड़े पर बैठा। जैसे घोड़ा दौड़ने लगा, उसको लगा इतना मेरा हो गया है, इतना हो गया है। अब एक व्यक्ति को कितना चाहिए? लेकिन उसने कहा, गोल्डन चांस है, गवाते क्यों हो? तो घोड़े को भगाता गया। कई हज़ार हेक्टेयर उसकी हो गई ज़मीन। बारह बज गए, घोड़ा परेशान थक चुका था और वो सवार भी थक चुका था, लेकिन उसका लोभ नहीं थका था। तो घोड़े को भगाते भगाते तीन बजे दोपहर में घोड़ा इतना थक गया और प्यास से पीड़ित हो गया। उसके घुटने ढह गए, घोड़ा वहाँ कोलैप्स हुआ और उसका राइडर ऊपर से सिर के बल जाके गिरा। वहाँ पत्थर की चट्टान थी, उसका सिर पत्थर से लगा, वहीं पर उसका देहांत हो गया। गाँव वासियों ने जब उसको दफनाया, उन्होंने कहा, अंत में ये दो गज ज़मीन ही इसके काम आई, बाकी सब बेकार चली गई।
तो हर व्यक्ति चाहे अरबपति हो, चाहे कोई भी हो, उसको कितना चाहिए? सोने के लिए थोड़ा सामान चाहिए, पहनने के लिए दो कपड़े चाहिए, लेकिन हम जो भागते जाते हैं, इसीलिए क्योंकि वो लोभ कहीं हमको शांत नहीं होता। इसलिए तो सिकंदर महान ने जब अपने गुरु डायोजनीस से कहा था कि मैं सिकंदर महान हूँ और मैं विश्व पर विजय प्राप्त करने जा रहा हूँ, डायोजनीस ने कहा तुम महान नहीं हो, तुम कृपण हो। जो वास्तव में महान होगा वो अपने को महान कहेगा नहीं। बड़े बड़ाई ना करें, बड़े न बोले बोल, रही मन हीरा कब कहे, लाख टका मेरा मोल। तुम बोल रहे हो मैं सिकंदर महान हूँ, तुम कोई महान फहान कुछ नहीं हो। और तुम जो कह रहे हो विश्व पर विजय प्राप्त करोगे, विश्व पर तो कोई विजय नहीं प्राप्त कर सकता, तुम वापस नहीं आओगे। यही हुआ। सिकंदर भारत पर युद्ध करने के बाद वापस जा रहा था, रास्ते में ही उसका देहांत हो गया, वापस मिस्र ग्रीस पहुँचा ही नहीं। तो उसका लोभ उसको शांत नहीं बैठने दे रहा।